हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब। आज की जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है यहाँ पे अडानी पावर की तरफ से बम्पर भर्ती का या ऑफिशियली नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी टाइप का कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पे इन्होंने नहीं मांगा, तो आपको टेंशन नहीं लेनी, वीडियो को अंत तक पूरा देखना है क्योंकि इसी वीडियो के अंदर मैं आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो अगर आप वीडियो को स्किप करते हैं तो आपको प्रोसेस समझ में नहीं आएगा, इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ वीडियो को अच्छे से देखिएगा। अब बात करते हैं मेरे भाई डायरेक्टली यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में और पोजीशन क्या रहेगा उसके बारे में। तो अगर आपने आईटीआई कर रखा है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है आप एलिजिबल हैं, अगर आपने बीटेक कर रखा है या फिर अगर आपने MEM take कर रखा है, वो सारे कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। पोजीशन मैं आपको बता देता हूँ, आईटीआई वालों के लिए टेक्नीशियन का वैकेंसी रहेगा, सुपरवाइजर का वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा। डिप्लोमा वालों के लिए डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग का वैकेंसी रहेगा, जूनियर इंजीनियर ट्रेनिंग का वैकेंसी रहेगा, साइट इंजीनियर का वैकेंसी आपको देखने को मिल जाता है। बीटेक और MEM take वालों के लिए यहाँ पे असिस्टेंट इंजीनियर ट्रेनिंग का वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा, जूनियर इंजीनियर का वैकेंसी रहेगा। इसके अलावा यहाँ पे साइट इंजीनियर का वैकेंसी रहेगा, सेफ्टी डिपार्टमेंट के अंदर भी वैकेंसी आपको देखने को मिल जाता है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन मैंने आपको बता दिया और यहाँ पे कौन सा आपका पोजीशन रहेगा वो भी हमने डिस्कस कर लिया। तो अब जल्दी से डिस्कस करते हैं यहाँ पे कि अप्लाई कैसे करना उस प्रोसेस के बारे में, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, कौन कौन इसको अप्लाई कर सकता है, इवन जॉब लोकेशन यहाँ पे क्या रहने वाला है और आपका सैलरी क्या रहेगा। ये सारी चीज़ें मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बताऊंगा और इसी वीडियो के अंदर मैं आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो जो स्टेप्स मैं आपको वीडियो के अंदर बता रहा हूँ, अगर आप उनको फॉलो करते हैं तो आप खुद भी इसको अप्लाई कर सकते हैं अपने मोबाइल से। वीडियो के जो लाइक का टारगेट रहेगा यहाँ पे वो आपका 1200 प्लस आपको कंप्लीट करवाना है। अपने दोस्तों के अंदर यार वीडियो को जरूर से शेयर कर दीजिएगा ताकि वीडियो उन सभी लोगों तक पहुंच सके जो यहाँ पे एलिजिबल है। और कमेंट बॉक्स में आप अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन कमेंट करके बताना कि आपने क्या कर रखा है, कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं, ताकि नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको वही अपडेट दूंगा जो आपने मुझको कमेंट बॉक्स में बता रखा है। और टेलीग्राम चैनल को जाके जरूर से ज्वाइन कर लेना, यहाँ पे आपको उन सारी जॉब्स का अपडेट मिलेगा जो कि अक्सर मैं यूट्यूब पे अपलोड नहीं कर पाता और यूट्यूब पे सारी जॉब्स का अपडेट देना पॉसिबल नहीं रहता मेरे भाई। तो टेलीग्राम का लिंक मैंने वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे रखा है, उसको जाके ज्वाइन कर सकते हैं। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दे ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। तो मैं आपको डायरेक्टली लेके चलता हूँ यहाँ पे लिंक्डइन पे, जहाँ पे इन्होंने जॉब वैकेंसी डाली है। तो मैंने एक न्यू टैब के अंदर लिंक्डइन को ओपन कर लिया है, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। देखिए अगर आपने लिंक्डइन ऐप डाउनलोड नहीं किया है, प्ले स्टोर में जाके डाउनलोड कर लेना, बहुत सारी वैकेंसी है। और ये सारी वैकेंसी मेरे भाई 5 घंटे पहले, 4 घंटे पहले, 3 घंटे पहले ही पोस्ट आउट की गई है, ठीक है। तो वीडियो को अच्छे से अंत तक पूरा देखिएगा और इसके लिए जल्दी से अप्लाई कर देना क्योंकि ये लिंक्डइन की जो वैकेंसी रहती है वो यहाँ पे जल्दी एक्सपायर हो जाती है, 1-2 दिन के अंदर ये वैकेंसी एक्सपायर हो जाएगी। तो अगर आप एलिजिबल है इसको अप्लाई जरूर कर दीजिएगा। बहुत अलग अलग टाइप की वैकेंसी रहेगी, जैसे कि यहाँ पे सुपरवाइजर का वैकेंसी है, ग्रेजुएट मैकेनिकल इंजीनियर का वैकेंसी है, कंस्ट्रक्शन साइट इंजीनियर का वैकेंसी है, क्वालिटी डिपार्टमेंट के अंदर वैकेंसी है। तो वन बाय वन सारी वैकेंसी को डिस्कस करेंगे। देखिए, पहली वैकेंसी जो आपके लिए रहने वाली है वो आपके लिए रहेगी मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियर का, सुपरवाइजर का, और यहाँ पे मैनेजर की वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। तो जो मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियर का वैकेंसी है उसके अंदर डिप्लोमा और BBTech eligible रहते हैं। सुपरवाइजर के लिए अगर आपने ITI कर रखा है या फिर अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। मैनेजर के रोल के लिए अगर आपने यहाँ पे MM टेक कर रखा है या फिर अगर आपने BBTech कर रखा है आप अप्लाई कर सकते हैं। 5 घंटे पहले वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। कंपनी जो आपकी रहेगी यहाँ पे अडानी ग्रुप यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, इन्होंने मेंशन कर दिया है अडानी ग्रुप के द्वारा वैकेंसी यहाँ पे पोस्ट आउट की गई है। साथ ही साथ यहाँ पे अभी बहुत कम बच्चों ने अप्लाई किया है, 13 लोगों ने अप्लाई किया है, तो आप अप्लाई जरूर कर दीजिएगा। फुल टाइम परमानेंट जॉब है और ये एंट्री लेवल जॉब है। इन्होंने मेंशन भी कर रखा है कि एंट्री लेवल जो वैकेंसी होती है जिसके अंदर फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ पहले ही कि ऑल ब्रांच एलिजिबल है, किसी भी ब्रांच में diploma, B B tech, MM tech कर रखा है आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। ऑल ट्रेड एलिजिबल है, किसी भी ट्रेड में कर रखा है ITI, diploma या फिर BBTech, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए नीचे अप्लाई का बटन है, इस पर क्लिक करके आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में अगर हम बात करें तो ये वैकेंसी रहेगी यहाँ पे आपका ग्रेजुएट मैकेनिकल इंजीनियर का वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे मेंशन कर रखा है कि साइट वर्क आपका रहेगा, साइट पे आपको जाना पड़ेगा कभी कभी और वहाँ पे जाके काम करना पड़ेगा। और इसके अंदर ग्रेजुएट मैकेनिकल इंजीनियर के अंदर अगर आपने मैकेनिकल के अंदर यहाँ पे BBTech कर रखा है आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और ये वैकेंसी भी 8 घंटे पहले ही पोस्ट आउट की गई है। यहाँ पे अडानी ग्रुप आपका देखने को मिल जाता है। जॉब लोकेशन, सैलरी भी बढ़िया रहेगी मेरे भाई, 31,700 रुपये से लेके 48,900 रुपये पर मंथ के अकॉर्डिंग सैलरी आपको यहाँ पे मिलेगा। साथ ही साथ ये भी आपका एंट्री लेवल जॉब रहने वाला है। इन्होंने यहाँ पे साफ साफ मेंशन कर रखा है ये एंट्री लेवल जॉब है। एंट्री लेवल जॉब वो रहती है जिसके अंदर फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। नीचे अप्लाई का बटन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। बाकी मैं आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा, फटाफट वैकेंसी को डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी रहेगा आपका कंस्ट्रक्शन साइट इंजीनियर का। तो यहाँ पे कौन अप्लाई कर सकता है? देखिए, कंस्ट्रक्शन साइट इंजीनियर के लिए अगर आपकी ब्रांच सिविल है, ठीक है, मतलब कि सिविल ब्रांच से आपने डिप्लोमा कर रखा है या फिर अगर आपने सिविल से BBTech या फिर MEM take कर रखा है, तो ये तीनों कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ब्रांच आपकी सिविल होनी चाहिए, या फिर आपने BSc civil के अंदर कर रखा है या फिर बैचलर डिग्री के अंदर आपका सिविल एज ए सब्जेक्ट है, आप नो डाउट इसको अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी रहेगा 28,700 रुपये से लेकर 46,700 रुपये पर मंथ के अकॉर्डिंग सैलरी आपको देखने को मिलेगा।
एंट्री लेवल जॉब रहेगा, मतलब कि आपका फ्रेशर के लिए वैकेंसी निकाली गई है। बहुत कम कैंडिडेट ने अप्लाई किया है, 8 घंटे पहले वैकेंसी निकाली गई है। अडानी ग्रुप आपको देखने को मिलेगा। अप्लाई करने के लिए क्या करना पड़ेगा, नीचे अप्लाई का बटन है, इस पर क्लिक करके आप इसको डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में अगर हम बात करें तो ये वैकेंसी निकाली गई है क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट के अंदर, क्वालिटी इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के अंदर वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। जॉब लोकेशन मैं डिस्कस नहीं कर रहा, आप वैकेंसी के अकॉर्डिंग यार देख लीजिएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 5 घंटे पहले वैकेंसी निकाली गई है, 18 लोगों ने अभी तक अप्लाई किया है। साइट वर्क आपका रहेगा, तो मतलब कि भाई आपको जाना पड़ेगा, साइट पे जाकर काम करना पड़ेगा। मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट सारी वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंट्री लेवल जॉब रहेगी, फ्रेशर के लिए वैकेंसी निकाली गई है। क्वालिटी इंजीनियर के अंदर अगर आपने यहाँ पे कर रखा है डिप्लोमा या फिर BB take, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। मैनेजर की पोजीशन के लिए BB take या फिर MEM take वो कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए क्या करना पड़ेगा, ये आपका अप्लाई का बटन है, इस पर आपको करना है क्लिक, डायरेक्टली आप अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं आपको अप्लाई करके दिखाता हूँ। यहाँ पे ग्रेजुएट मैकेनिकल इंजीनियर का जो रोल है उसके लिए अप्लाई करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे सिंपली आपको क्या करना है, नीचे अप्लाई का बटन दे रखा है, इस पर आपको करना है क्लिक। क्लिक करेंगे एक न्यू टैब ओपन होगा जो कि आपके सामने स्क्रीन पर आ रहा है। थोड़ा लोड लेने में टाइम लेगा तो आप स्किप मत कर दीजिएगा वीडियो को। और मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ मेरे भाई कि मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारे लिंक प्रोवाइड करवा रखे हैं, जो भी अप्लाई लिंक है वो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिलेंगे। वहाँ पे क्लिक करके वन बाय वन आप सारी वैकेंसी के लिए अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपके सामने टैब ओपन होगा और यहाँ पे इन्होंने मेंशन भी कर रखा है कि ग्रेजुएट मैकेनिकल इंजीनियर रिमोट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। इसके अंदर आपका पोजीशन रहेगा इंजीनियर का, फ्रेशर इसको अप्लाई कर सकते हैं, आप खुद देख सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है कि आप तो चाहे यहाँ पे डायरेक्टली अपने रिज्यूम को अपलोड कर सकते हैं, या फिर आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे अपने जो मैनुअली यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो दोनों में से एक कर देना, मैं तो कहता हूँ मैनुअली फिल करिएगा तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आप अपने रिज्यूम को अपलोड करिएगा और यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है कि डॉक की फॉर्मेट में लेगा, डॉक्स की फॉर्मेट में लेगा, PDF की फॉर्मेट में होगा तो भी यहाँ पे चलेगा। तो आप अपने रिज्यूम को यहाँ पे अपलोड कर दीजिएगा। आपका रिज्यूम यहाँ पे 100 KB से कम का होना चाहिए, ठीक है। 100 KB या 200 KB के बीच के अंदर आपका अगर रिज्यूम होगा तो यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। उसके अलावा यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम डालना है, लास्ट नेम डालना है, आपके मोबाइल नंबर यहाँ पे आ जाते हैं, ईमेल आईडी आपकी यहाँ पे आ जाती है, उसके बाद आपका DOB आ जाता है। अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है तो उसको डाल सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे I am a fresher का बटन है, इसको आप ऑन कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप इसको ऑन करेंगे तो ये नीचे जो एक्सपीरियंस वाला था वो यहाँ पे गायब हो जाएगा। और उसके बाद आप अपना एनुअल एक्सपेक्टेड CTC डाल सकते हैं। उसके बाद आप अपने रिज्यूम को यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सबमिट एप्लीकेशन है, इसको क्लिक करके आप इसको सबमिट कर सकते हैं। अडानी ग्रुप की तरफ से वैकेंसी है। ये वैकेंसी ज़्यादा टाइम तक फिर से कह रहा हूँ कि नहीं रहेगी, 2-3 दिन मैक्सिमम रहेगा।
अप्लाई कर दीजिएगा। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कुछ पूछना है, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मेरे को पर्सनली मैसेज कर सकते हैं लिंक्डइन पे, टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, व्हाट्सअप पे। सारे लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। ऑल the very best, जय हिंद।